राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर विपक्ष के एक जैसे सुर सुनने को नहीं मिल रहे हैं। एक पक्ष निमंत्रण मिलने के बाद कार्यक्रम में जाने या न जाने को लेकर संशय में है, तो वहीं किसी को इसका निमंत्रण ही नहीं मिला है। कांग्रेस नेता सोनिया गांधी समेत मल्लिकार्जुन खड़गे और अधीर रंजन चौधरी को जहां निमंत्रण दिया गया है, वहीं शिवसेना यूबीटी के प्रमुख उद्धव ठाकरे को कोई न्योता नहीं मिला है। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के मुद्दे का विपक्ष कैसे सामना करे, इसकी उसके पास कोई योजना नजर नहीं आती है। विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार की आलोचना इस बात को लेकर कर रहा है कि उन्होंने एक धार्मिक कार्यक्रम को राजनीति का मामला बना दिया है। इस मुद्दे पर विपक्ष भी अलग-अलग सुर में बोल रहा है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता सुखविंदर सिंह सुक्खू ने भगवान राम में अपनी अटूट आस्था जताई है। सुक्खू का कहना है, अगर अयोध्या से कोई निमंत्रण नहीं भी मिलता है तो भी भगवान राम हमारी आस्था का मूल और आदर्श है। चाहे हमें निमंत्रण मिले या न मिले, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनके भगवान राम दिखाए रास्ते पर चलें। इसके साथ ही सुक्खू का कहना है कि इस कार्यक्रम का राजनीतिकरण नहीं किया जाना चाहिए। पूर्व और वर्तमान कांग्रेस अध्यक्षों सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे को निमंत्रण मिला है, लेकिन उन्होंने अभी तक इसमें शामिल होने को लेकर फैसला नहीं किया है। वहीं केरल में वामपंथी दल और आईयूएमएल जैसे कांग्रेस के सहयोगी संगठन उस पर इस मुद्दे को लेकर दुविधा में रहने को लेकर हमलावर हैं।